नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWSONE11 और मैं हूं आपके साथ निर्भय किशोर। आइए फटाफट अंदाज में देखते हैं प्रदेश की 10 बड़ी खबरें। देश में कोरोना वायरस के बढ़ते हुए प्रकोप को देखते हुए कोरोना से करीबी से लड़ रहे कोरोना योद्धाओं के सम्मान में देश के तीनों सेनाओं के जवानों ने देश के कोरोना योद्धाओं पर आसमान से पुष्प वर्षा कर उन्हें सम्मानित किया। इस दौरान एयरफोर्स के लड़ाकू विमान एमई सेवेंटीन हेलीकॉप्टर ने राजधानी पटना के आसमान से एम्स, एनएमसीएच और आईजीआईएमएस अस्पताल के ऊपर से पुष्प वर्षा किया। इस दौरान सभी अस्पतालों के डॉक्टरों और स्वास्थ्यकर्मी अस्पताल के बाहर सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखते हुए खड़े होकर सेना के सम्मान का स्वागत किया। कोरोना वायरस के बचाव को लेकर देश में जारी लॉकडाउन के बीच फंसे हुए मजदूरों को लाने के लिए शुरू हुए स्पेशल ट्रेन को देखते हुए समस्तीपुर रेल मंडल भी इसकी तैयारी में जुट गई है। वहीं इस तैयारी को लेकर डीआरएम अशोक महेश्वरी, डीएम शशांक शुभंकर, एसपी विकास बर्मन सहित अधिकारियों ने स्टेशन का निरीक्षण किया। इस दौरान डीआरएम अशोक महेश्वरी ने बताया कि समस्तीपुर में ट्रेन की आने की अभी तक कोई सूचना नहीं है, लेकिन संभावना है जिसको लेकर तैयारी की जा रही है। वहीं डीएम शशांक शुभंकर ने बताया कि अगर ट्रेन समस्तीपुर आती है तो इसके लिए बस सहित एम्बुलेंस आदि की व्यवस्था को लेकर के तैयारी की जा रही है। पैसेंजरों को आने के बाद क्वारंटाइन सेंटर भेजने के पहले डॉक्टरों की टीम से उनकी पूरी जांच की जाएगी। शिवहर जिले में डीएम अवनीश कुमार सिंह और एसपी ने सुगिया गांव का दौरा किया। इस दौरान डीएम अवनीश कुमार ने लोगों से प्रवासियों के आने की सूचना को तुरंत जिला प्रशासन को देने का निर्देश दिया। बीडीओ और स्थानीय मुखिया को भी इसके लिए सख्त निर्देश दिए गए। वहीं डीएम ने सुगिया के सील किए गए इलाके का दौरा कर लोगों से धैर्य बनाकर रहने का आग्रह किया। साथ ही यहां ड्यूटी में तैनात पुलिसकर्मी भी लगातार सख्ती बरतते हुए दिख रहे हैं। वहीं यहां के लोगों के द्वारा मास्क नहीं लगाए जाने और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं करने वालों को पुलिस सख्त हिदायत देते हुए उन्हें कई बार उठक बैठक भी करा रही है। अरवल जिले के कुर्था में कोरोना वायरस जैसी वैश्विक महामारी को लेकर एक तरफ जहां पूरा देश आशंकित है, ऐसे में प्रशासनिक अमला भी कोरोना वायरस से निजात दिलाने हेतु आए दिन कई एहतियात कदम उठा रही है। ऐसे में शनिवार को प्रखंड क्षेत्र के कुर्था बीच बाजार को एनडीआरएफ की टीम के द्वारा बाजार को सैनिटाइज किया गया। साथ ही बाजार में स्थित विभिन्न बैंकों का एटीएम को भी पूरी तरीके से सैनिटाइज किया गया है। हालांकि लगातार देश के विभिन्न राज्यों और शहरों में खबर मिल रही थी कि ज्यादातर एटीएम से ही कोरोना वायरस फैल रहे हैं। ऐसे में अरवल जिला प्रशासन पूरी तरीके से एहतियात बरत रहा है। पश्चिमी चंपारण जिला मुख्यालय बेतिया में प्रख्यात युवा समाजसेवी गुड़िया प्रभात ने कहा कि इस वैश्विक महामारी कोरोना वायरस के कारण लागू लॉकडाउन में बिहार के लाखों मजदूर एवं छात्र बिहार के बाहर दूसरे राज्यों में फंसे हुए हैं, जो अपने घर आने की चाहत रखते हैं। वहीं बिहार सरकार के पहल पर केंद्र सरकार के द्वारा इसकी मंजूरी और उन मजदूरों को स्पेशल ट्रेन से बिहार भेजा जा रहा है, जिसके लिए समाजसेवी गुड़िया प्रभात ने दोनों सरकारों का आभार प्रकट किया। बता दें कि गुड़िया प्रभात इस महामारी के दिनों में गरीब तबके के लोगों के लिए कोरोना से बचाव के लिए साबुन, मास्क और सैनिटाइजर का वितरण करवा रही हैं। वायरस रूपी विश्वव्यापी महामारी के संक्रमण से फैलाव से परेशान लोगों के बीच त्रिवेणीगंज प्रखंड क्षेत्र के समाजसेवी निर्मल भगत और अन्य लोगों के द्वारा त्रिवेणीगंज अनुमंडल प्रशासन को दो थर्मल टेम्परेचर मशीन दिया गया है। तो वहीं त्रिवेणीगंज अनुमंडल प्रशासन के उक्त थर्मल टेम्परेचर मशीन से एक अनुमंडलीय अस्पताल त्रिवेणीगंज को दिया गया और दूसरा थर्मल टेम्परेचर मशीन त्रिवेणीगंज बाजार के हृदय स्थली माने जाने वाले दुर्गा मंदिर के समीप बने चेक पोस्ट पर तैनात पुलिसकर्मी पदाधिकारी जो हैं उनको दिया गया, ताकि कोरोना के फैलाव से पहले ही जांच कर लोगों को हिदायत दिया जा सके। गया में कोरोना वायरस के बढ़ते मामले को देखते हुए अब निजी अस्पताल के जो चिकित्सक हैं वो कोरोना का भय उनके अंदर समाया हुआ है, जिसके चलते यहाँ के डॉक्टर मरीजों से लंबी दूरी बनाकर उनका इलाज कर रहे हैं। दरअसल यहाँ के एपी कॉलोनी में स्थित हड्डी अस्पताल में चिकित्सक डॉक्टर नवनीत निश्चल अपने मरीजों को छत से ही देख रहे हैं और मरीजों का एक्सरे रिपोर्ट देखकर दवा की पर्ची ऊपर से ही नीचे गिरा देते हैं। वहीं यहाँ के अस्पतालों में कर्मचारी और डॉक्टर होममेड रेनकोट का इस्तेमाल कर रहे हैं। वहीं डॉक्टरों का कहना है कि बाजारों में पीपी किट उपलब्ध है, पर उनकी क्वालिटी बेहतर नहीं है। छपरा के इसुआपुर में प्रधानमंत्री आवास योजना के राशि के अवैध निकासी का मामला अब तूल पकड़ता जा रहा है। यहाँ के सहवा पंचायत के आवास सहायक के रुक्मणी देवी पर फर्जीवाड़ा कर सरकारी राशि लेने का आरोप लगाते हुए स्थानीय थाना के में एक आवेदन दर्ज कराया गया है। बताते चले कि सहवा के रुक्मणी देवी ने थाना में एक प्राथमिकी दर्ज कराते हुए सीएसपी के ब्रांच से बिना उनके सहमति से राशि चेक करने और बीस हजार रुपए विश्वकर्मा शाह के खाते में ट्रांसफर कर दिए जाने और बीस हजार नगद निकासी के बाद भुगतान नहीं किए जाने की राशि की शिकायत की है। वहीं जांच के बाद पुलिस ने इस मामले को सही बताते हुए प्रखंड के एक मुखिया के भाई सहित तीन लोगों को नामजद किया है। वहीं इस मामले में आवास सहायक रुक्मणी देवी का कहना है कि मुखिया के एजेंट पंद्रह सौ रुपए लेकर आवास योजना का लाभ दिलाने के लिए इस तरीके के काम किया करते हैं, जो कि गलत है। परंतु जब राशि की निकासी होने के बाद राशि नहीं मिली तो इसके लिए शिकायत के बाद पुराने आवास का हवाला देकर हमारे आवास योजना की राशि लौटाई गई है। बांका जिले के लाइफलाइन कहे जाने वाली चनन पुल के छह से सात पिलर के ध्वस्त होने के बाद इलाके में हड़कंप मच गया है। वहीं लोगों ने आरोप लगाया है कि निर्माण के बाद से अब तक पुल का मरम्मत नहीं कराया गया था, जिसके कारण पुल ध्वस्त हो गया है। आपको बता दें कि बांका जिले का लाइफलाइन कहा जाने वाला चानन पुल तीन प्रखंडों से जिले को जोड़ने का काम करता था, जिसे अब आवागमन पूरी तरीके से बाधित हो गया है। बताया जाता है कि इस चनन पुल का निर्माण उन्नीस सौ पंचानवे में आए हुए बाढ़ के बाद लालू प्रसाद यादव के शासनकाल में बनाया गया था। इससे पूर्व उक्त स्थान पर बुजुर्गों के मुताबिक अंग्रेजों के जमाने का लोहा पुल हुआ करता था।
अरवल जिले के कुर्था में मानिकपुर ओपी थाना क्षेत्र के कोनी गांव के पास बने चेक पोस्ट पर तैनात होमगार्ड के जवान चंद्रिका प्रसाद को मोटरसाइकिल सवार घर से भाग रहे प्रेमी जोड़े ने धक्का मार दिया, जिसमें होमगार्ड जवान बुरी तरीके से घायल हो गए। बताया जा रहा है कि प्रेमी जोड़े तेजी से भागने के फिराक में थे, लेकिन चेक पोस्ट पर तैनात जवान ने गाड़ी चेक करने के लिए रोका तो चालक ने जवान को धक्का मार दिया, जिससे आनन फानन में उन्हें अस्पताल पहुंचाया गया, जहां पता चला कि ड्यूटी में तैनात जवान की हाथ की हड्डी टूट गई है। वहीं पुलिस ने प्रेमी जोड़े को पकड़कर थाने ले गई। तो खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही, लेकिन ताजा तरीन खबरों के लिए आप बने रहे न्यूज़ के साथ। नमस्कार।
बिहार और झारखंड की तमाम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।